सर, पहले चरण में मतदान प्रतिशत जब कम हुआ तो राजनीतिक दलों की चिंताएं बढ़ गई और उस पर मंथन भी शुरू हो गया। उम्मीद थी कि शायद दूसरे चरण में वोटर्स घर से बाहर निकलेंगे, लेकिन दूसरे चरण में भी दो हज़ार उन्नीस की अपेक्षा बहुत कम फीसदी मतदान ये रहा है। आ, किस तरह से इसे देखा जाए, आखिर मतदाताओं की उदासीनता की वजह क्या मानी जाए सर, और इससे किस राजनीतिक दल को फायदा हो सकता है या किसको नुकसान, और क्या विपक्ष के लिए कॉन्फिडेंस की एक वजह है कम मतदान प्रतिशत?
देखिए जय, अगर हम मौसम की बात करें तो मौसम तो बीते हम देख रहे हैं कि करीब करीब ढाई दशकों से, बल्कि उससे भी अधिक समय से चुनाव गर्मियों में ही और शादियां भी होती हैं। यानी ये कारण अगर दो हज़ार उन्नीस में इसी मौसम में हुए चुनाव का प्रतिशत दो हज़ार चौबीस की तुलना में अधिक है तो
चलिए, हमें लगता है कि उनसे कनेक्शन कट गया है, लेकिन फिर से पुनः जुड़ने का प्रयास करेंगे शरद जी से और समझेंगे। वो उसी तरफ इशारा कर रहे थे कि ये जो जिन मायनों की हम चर्चा कर रहे थे उसको बहुत ज़्यादा नहीं माना जा सकता, लेकिन क्या वो मान रहे हैं, तो जैसे ही वो जुड़ेंगे उसको और आगे समझेंगे।
जब तक जय नागड़ा जी के पास हम चल देते हैं। जय नागड़ा जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। नागड़ा जी, यही सवाल आपसे रहेगा सर, क्योंकि प्रत्याशियों को लेकर भी चर्चा हो रही है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद हर सभा से कह चुके हैं कि आप प्रत्याशी को वोट करेंगे लेकिन आपका वोट मुझ तक पहुंचेगा, तो क्या ये भी एक वजह हो सकती है मतदाताओं के घरों से बाहर ना निकलने की, और जो निकले हैं उन्होंने सिर्फ मोदी जी के नाम पर ही वोट किया हुआ हो और बाकी ऐसे मतदाता जो घरों से बाहर निक, नहीं निकले हैं वो कहीं ना कहीं अपने प्रत्याशियों से ही सेटिस्फाइड नहीं थे, संतुष्ट नहीं थे?
जय जी, मैं ये कहूँ कि बीजेपी ने जो अपनी रणनीति बनाई, कुछ चेहरों पर केंद्रित कर दिया, उसका लाभ भी मिला है तो दूसरी तरफ उसका नुकसान भी हो रहा है।
जी जी
लाभ यह है कि मोदी जी के चेहरे पर पूरे देश भर में कहीं ना कहीं बीजेपी के पक्ष में, लेकिन वही एक उसके नुकसान का भी कारण बन रहा है। कहीं ना कहीं एक टीम वर्क की कमी दिखती है और जो कार्यकर्ता पहले उसे लगता था कि उसका रोल है इस चुनाव में, यहाँ तक कि जो दूसरे नंबर के नेता, तीसरे क्रम के नेता, वो भी धीरे धीरे शिथिल हो गए। हम यदि मध्य प्रदेश की बात करें तो मैं इस बात से सुनील बघेल जी ने इस बात का जिक्र किया, ये बात सच है कि शिवराज सिंह जी का मध्य प्रदेश में अपना असर है और देखिए पूरे चुनाव में वो विदिशा तक केंद्रित हो गए, जबकि अभी जो हमारे मुख्यमंत्री हैं मोहन यादव जी, उनको आप बहुत बड़ा जनाधार वाला नेता नहीं मान सकते, न तो उनके भाषण इस तरह के हैं कि लोगों तक वो और न कार्यकर्ताओं से जुड़ पा रहे हैं।
जी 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 जी
तो ये कहीं ना कहीं एक बड़ी कमी।
नागरा साहब आप बने रहिएगा, आपकी बात को आगे हम बढ़ाएंगे, लेकिन इस वक्त शरद जी हमारे साथ जुड़े हैं, तो शरद जी से शरद जी अपनी बात पूरी कीजिएगा।
देखिए, मैं वही बात कह रहा था कि मौसम को तो हम खारिज कर सकते हैं, डिस्काउंट कर सकते हैं। इसमें ये बात जरूर समझ में आ रही है कि निर्भरता प्रधानमंत्री के चेहरे पर बहुत अधिक है बीजेपी की, और वो ये मान रहे हैं और मतदाता भी शायद ये मान रहे हैं कि चुनाव मोदी जी पर पूरी तरह केंद्रित है।
जी।
भारतीय जनता पार्टी की बात करें और भारतीय जनता पार्टी का समन्वय जो पहले होता था, जिसका जिक्र अभी हमारे पिछले वक्ता भी कर रहे हैं, तो उसको एक कारण तो हम मान सकते हैं कि बीजेपी निश्चिंतता की स्थिति में है कि उसे लग रहा है कि अपोजिशन ढेर हो चुका है, आ, कोई घेराबंदी करने में बीजेपी की विफल है, नरेंद्र मोदी जैसा एक अद्भुत राजनेता हमारे पास है जिसके नाम पर और जिसके चेहरे पर ये पूरा चुनाव केंद्रित है, जनता में प्रधानमंत्री को लेकर एक अद्भुत भाव है, समर्थन है।
जी जी जी।
इस भाव के चलते वो जिससे से निकलते थे, क्योंकि बीजेपी में ये परंपरा है जब आप पन्ना प्रमुख, बूथ प्रमुख और निचले स्तर तक ये तैयारी करते हैं तो वो तैयारियां कहाँ हैं, आखिर कहाँ गया बीजेपी का वो जिसको आप कहते हैं कि देवतुल्य कार्यकर्ता है जो निकलता था और बिना गर्मी सर्दी की परवाह किए लेकर आता था बूथ पर मतदाताओं को। तो ये एक बड़ा कारण दिखता है। और बीजेपी चूंकि ये मानती है कि अधिक मतदान उसके पक्ष में जाता है, तो उसके लिए थोड़ी ये चिंता की बात है। हालांकि मैं इससे सहमत नहीं हूं कि अधिक मतदान किसी एक पार्टी को फायदा पहुंचाता है। और लहर जब होती है, एक लहर की अगर हम बात करते हैं कि एक बहुत उत्साह है, उमंग है, मतदाता किसी विषय को लेकर या किसी नाराजगी को लेकर निकले हुए हैं, तो ना उत्साह और नाराजगी दोनों का भाव इस चुनाव में उस तरह से नजर नहीं आ रहा है कि किसी दल को लेकर वो बीजेपी है तो उसको लेकर नाराजगी है, या फिर आप ये कहें कि उत्साह का स्रोत उमड़ पड़ रहा है।
जी।
तो ये कहीं एक एक बीच की जो न्यूट्रल की स्थिति।
शरद जी, शरद जी एक एक सवाल था मेरा कि जो आप देवतुल्य कार्यकर्ता की बात कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के बारे में ये कहा जाता है कि यदि उसका कार्यकर्ता घर बैठ गया तो बड़ी मुश्किल हो जाती, तो क्या ये माना जाए कि इस बार जो कार्यकर्ता निकलना चाहिए था वो घर बैठ गया देवतुल्य कार्यकर्ता, क्योंकि वो यदि लग जाता है तो ये सच है कि बूथ तक तो वो कम से कम मतदाताओं को पहुंचा देता। ये बड़ा कारण आने वाले दिनों में कहीं ना कहीं एक चिंता का विषय बनेगा भारतीय जनता पार्टी के लिए, जैसा अमित शाह जी ने भी कहा है।
बिल्कुल, और सारे बड़े राज्यों में हम यही ट्रेंड देख रहे हैं कि देखिए चुनाव की रोचकता बनी रहनी चाहिए। इसमें विपक्ष को जरूर आप कह सकते हैं कि विपक्ष ने इस चुनाव को जैसा ये रोचक होता है, जिसकी उसकी प्रेजेंस, उसकी ताकत चुनाव को किसी वनडे या टी ट्वेंटी के रोमांचक मुकाबले में बदलती है, वो स्थिति बिल्कुल नहीं है। तो इसकी वजह से मतदाताओं के मन में एक उदासीनता का भी भाव है। मैं उसको ज्यादा ये बात कहूंगा कि कार्यकर्ता की कोशिश के मुकाबले बराबर वो भी एक बड़ा कारण है कि उसे लगता है कि कहाँ है विपक्ष, कहाँ है वो मुद्दे।
जी
आप देखिए कि हम देख रहे हैं कि रैलियों में सिर्फ सत्ताधारी दल की और वो भी प्रधानमंत्री की रैलियों में भीड़ है। इस बार मैं मध्य प्रदेश की बात करूंगा, छत्तीसगढ़ की बात करूंगा कि प्रधानमंत्री जी के बाद जो स्टेट की एक टॉप लीडरशिप होती थी उसकी रैलियां मुझे नजर ही नहीं आ रही हैं। ना मीडिया उसका जिक्र कर रहा है कि बहुत भारी भीड़ देखी गई फला नेता की रैली में, और वो भी शायद रैलियां नहीं कर रहे हैं।
जी जी जी
इसका क्या कारण है बीजेपी में, ये बीजेपी के टॉप लीडर जाने।
बिल्कुल शरद जी, आज बैठक भी हो गई, भारतीय जनता पार्टी की बैठक भी इसी बात को लेकर हो रही है, तो मुझे लगता है आप जिन बातों की तरफ इशारा कर रहे हैं ये सब मुद्दे बैठक में भी रहने वाले होंगे और आप निश्चित रूप से आपने समझ लिया होगा बीते बारह घंटे में कि आखिर क्या वजह रही है।
तो।
बहुत महत्वपूर्ण बात आपने कही है, बहुत धन्यवाद आप हमारे साथ जुड़े, साथ ही जय नागड़ा जी हमारे साथ जुड़े, आपका भी धन्यवाद। लेकिन दो हमारे सहयोगी अमित दमोह से और अंकित।